हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बाल विकास शिक्षा शास्त्र थर्टी क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। शिक्षक को बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में शारीरिक एवं मानसिक विकास की विशेषताओं एवं उनके प्रभावक कारकों का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि ये उसे बालकों की कमियों का ज्ञान हो जाता है, बी अधिगम सरल हो जाता है, सी है वह छात्रों में जिज्ञासा उत्पन्न कर सकता है, डी है वह अपने इस ज्ञान को प्रेरक के रूप में प्रयुक्त कर सकता है। यह क्वेश्चन में पूछा गया। उसके बात करते हैं, क्वेश्चन पूछा जा रहा कि एक शिक्षक को बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में शारीरिक व मानसिक विकास की विशेषताओं एवं उनके प्रभावक कारकों का ज्ञान होना आवश्यक है, क्यों आवश्यक है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं, इससे अधिगम सरल हो जाता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता में विकास करती है, यह कथन किसका है? ए है स्वामी विवेकानंद का, बी है स्किनर का, सी है पेस्टालॉजी, डी है रविंद्रनाथ टैगोर। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया है, कथन एक बार और देखेंगे। शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता में विकास करती है, कथन पूछा गया है, तो यह कथन है स्वामी विवेकानंद जी का, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के किस सिद्धांत में अभ्यास द्वारा सीखने पर सर्वाधिक बल दिया गया है? ए है संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत, बी है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, सी है अंतर्दृष्टि सिद्धांत, डी है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम के किस सिद्धांत में अभ्यास द्वारा सीखने पे या सीखने पर सर्वाधिक बल दिया गया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत जो कि अधिगम के सीखने के सिद्धांत या अभ्यास द्वारा सीखने पर सर्वाधिक बल दिया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। कुर्ट लेविन द्वारा दिया गया अधिगम सिद्धांत है। ए है आवश्यकता अनुक्रम सिद्धांत, बी है संबंधवाद का सिद्धांत, सी है क्षेत्र सिद्धांत, डी है कार्यात्मक अनुबंध सिद्धांत। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कुर्ट लेविन द्वारा दिया गया अधिगम सिद्धांत है, तो अधिगम सिद्धांत के बारे में पूछा गया है, तो कुर्ट लेविन जी ने क्षेत्रवाद या क्षेत्र सिद्धांत दिया गया है, तो आंसर जाएगा ए, माफ कीजिए सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हावर्ड गार्डनर द्वारा निम्नलिखित में से एक को छोड़कर बाकी सभी बुद्धियों के लिए बताए गए हैं। तो ए है भाषा, बी है सृजनात्मकता, सी है अंतर्वैयक्तिक कौशल, डी है अंतर्वैयक्तिक कौशल। तो क्वेश्चन पूछा गया कि हावर्ड गार्डनर द्वारा निम्नलिखित में से एक को छोड़कर बाकी सभी बुद्धि के लिए बताए गए हैं, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया। क्वेश्चन को पहले हम लैंग्वेज समझेंगे, उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे। जैसे कि बात करते हैं हावर्ड गार्डनर द्वारा जो बुद्धि के लिए बताए गए भाषा, अंतर्वैयक्तिक, अंतर्वैयक्तिक और अंतर्वैयक्तिक कौशल बताए गए हैं, जो कि नहीं बताया गया, इसमें ऑप्शन हो जाएगा बी, सृजनात्मकता नहीं बताया गया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संकेत अधिगम के अंतर्गत निम्नलिखित सीखा जाता है। ए है मनोविज्ञान, बी है पारंपरिक अनुकूलन, सी है वातावरण, डी है मनोदैहिक। तो क्वेश्चन पूछा गया कि संकेत अधिगम के अंतर्गत निम्नलिखित सीखा जाता है, किसके लिए सीखा जाता है, क्वेश्चन पूछा रहा है। तो इसके बात करते हैं संकेत अधिगम के अंतर्गत पारंपरिक अनुकूलन सीखा जाता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थोड़ा बड़ा करेंगे इसे। मूल्यांकन का उद्देश्य है ए है बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण घोषित करना, बी है बच्चा क्या सीखा है जानना, सी है बच्चे के सीखने में आई कठिनाइयों को जानना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं मूल्यांकन जो कि बच्चों को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण घोषित करता है और बच्चा क्या सीखा या क्या जाना इसके बारे में बताता है, बच्चे के सीखने में आई कठिनाइयों को भी जानने की के बारे में बताता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे डी, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखते हैं, बालक में संप्रत्य होते हैं। ए है व्यक्तिगत, बी है श्रेणीबद्ध, सी है अप्रवासित एवं सामान्य से विशिष्टीकरण की ओर, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालक में संप्रत्य कैसे होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं, बालक में संप्रत्य व्यक्तिगत, श्रेणीबद्ध, अप्रवासित एवं सामान्य से विशिष्टीकरण की ओर होते हैं। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे उपरोक्त सभी, डी आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से सृजनशीलता का प्रमुख तत्व क्या नहीं है? ए है मौलिकता, बी है अनुशासन, डी है धारा प्रवाहिता, सी है लचीलापन। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि निम्नलिखित में से सृजनशीलता का प्रमुख तत्व क्या नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा गया, नहीं में क्वेश्चन पूछा गया और सीटेट में क्वेश्चन इस प्रकार के काफी आते हैं। तो पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज समझेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। कभी कभी क्या होता है कि हम नहीं को नहीं पढ़ते हैं और आंसर पॉजिटिव में देते हैं और क्वेश्चन हमारा गलत हो जाता है, इसलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे बी केयरफुली, फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे। तो जैसे कि नहीं में क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पे तीन ऑप्शन जो कि पॉजिटिव में होंगे और एक हमारा नेगेटिव में होगा, वही हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे कि बात करते हैं सृजनशीलता के प्रमुख तत्वों के बारे में बात करते हैं, तो जैसे कि मौलिकता, धारा प्रभाविता और लचीलापन, ये तत्व होती है जो नहीं है अनुशासनता। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी, अनुशासन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि को प्रभावित करने में प्रमुख रूप से बल दिया गया है। ए है अमूर्त चिंतन की क्षमता पर, बी है निर्णय ले सकने की कुशलता पर, सी परिस्थितियों के साथ समायोजन की क्षमता पर, डी है उपरोक्त सभी पर। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि बुद्धि को परिभाषित करने में प्रमुख रूप से बल दिया गया है या किस पर बल दिया गया है, यह क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो जिसकी बात करती है बुद्धि को प्रभावित करने में प्रमुख रूप से जो कि अमूर्त चिंतन की क्षमता पर, निर्णय ले सकने की कुशलता पर, नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन की क्षमता पर। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होना चाहिए हमारे यहाँ पे उपरोक्त सभी पर, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की मूर्त सक्रियात्मक अवस्था का काल है। ए है जीरो से दो वर्ष, बी है दो से सात वर्ष, सी है सात से ग्यारह वर्ष, डी है ग्यारह वर्ष से पंद्रह वर्ष। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की मूर्त सक्रिय अवस्था का काल क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसके बात करती है पियाजे जी के अकॉर्डिंग संज्ञानात्मक विकास की मूर्त सक्रिय अवस्था का काल है जो कि सात से ग्यारह वर्ष, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सामान्य बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि होती है। ए है एक सौ तीस से अधिक, बी है एक सौ ग्यारह से एक सौ बीस, सी है इक्यानवे से एक सौ दस, डी है एक सौ माफ कीजिए इकहत्तर से कम। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि सामान्य बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि क्या होती है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यह समझ सकते हैं कि सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि क्या होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि जो कि इक्यानवे से मानी गई है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समायोजन की प्रक्रिया है। ए है गतिशील, बी है स्थिर, सी है स्थापन्य, डी है मानसिक। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि समायोजन की प्रक्रिया क्या है, तो यहाँ पे बात करते हैं समायोजन की प्रक्रिया होगी गतिशील, आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, माफ कीजिए ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक के द्वारा स्व अनुभवों द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता परिणाम है। ए है मानसिक विकास का, बी है पिछड़ेपन का, सी है मानसिक समस्या का, डी है सामाजिक विकास का। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालक के द्वारा स्व अनुभव द्वारा लाभ प्राप्ति की परिणाम योग्यता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करती है मानसिक क्षमता का बालक के द्वारा स्व अनुभवों द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता परिणाम है, तो आंसर करेक्ट होना चाहिए हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से या निम्नलिखित में संवेग नहीं है। क्वेश्चन में संवेग पूछा है, नहीं में। ऑप्शन देखेंगे, ए है भय, बी है क्रोध, सी है भूख, डी है पलायन। तो इसकी बात करेंगे प्रमुख संवेग है, संवेग है जो कि भय भी संवेग है, संवेग है और क्रोध भी संवेग है, भूख भी संवेग है, जो कि संवेग नहीं है, पलायन है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से व्यक्ति की वह कौन सी योग्यता या शक्ति है जिसके द्वारा वह नवीन रचना उत्पादन करता है? ए है बुद्धि, बी है स्मृति, सी है उत्तेजना, डी है सृजनात्मकता। तो क्वेश्चन पूछा गया कि व्यक्ति की वह कौन सी योग्यता या शक्ति है जिसके द्वारा वह नवीन रचना व उत्पादन कर सकता है या करता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाना चाहिए सृजनशीलता, सृजनात्मकता, आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समाजीकरण एवं व्यक्तिकरण एक ही प्रक्रिया के दो पहलू, यह कथन है। ए है डीवी, बी है रूसो, सी है मैकाइवर, डी है थॉर्नडाइक। तो क्वेश्चन पूछा गया कि समाजीकरण और व्यक्तिकरण एक ही प्रक्रिया के दो पहलू हैं, यह कथन किसका है, यह कथन पूछा गया है। तो उसे बात करती है, यह कथन है मैकाइवर द्वारा दिया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मनोलैंगिक विकास का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत किसने दिया है? ए है पियाजे, बी है फ्राइड, सी है चॉम्स्की, डी है एरिक्सन। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि मनोलैंगिक विकास का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत किसने दिया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करती हैं मनोलैंगिक विकास का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत जो कि फ्राइड के द्वारा दिया गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी।
क्वेश्चन देखेंगे, विद्यालय वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है? ए है अनुशासन, बी है पाठ्यक्रम, सी है पाठ्यक्रमेतर क्रियाएं, डी है वंशानुक्रम। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि विद्यालय वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं, विद्यालय वातावरण में सबसे अधिक प्रभाव जो बुद्धि पड़ता है पाठ्यक्रम का पड़ता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में शेयर भी करते हैं दोस्तों साथ में। छात्रों को नवीन पाठ्य वस्तु सिखाने से पहले आप क्या करेंगे? ए है सिखाने के नियम बताएंगे, बी है नवीन उदाहरण देंगे, सी है छात्रों के पूर्व ज्ञान स्तर को पहचानेंगे, डी है नवीन विधियों का प्रयोग करेंगे। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि छात्रों को नवीन पाठ्य वस्तु सिखाने से पहले आप क्या करेंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जिसके समझ सकते हैं कि छात्रों को आप टीचर के अकॉर्डिंग किस तरीके से पाठ्य वस्तु सिखाएंगे, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं यहां पर कि छात्रों को सिखाने के लिए पहले हम छात्रों के पूर्व ज्ञान स्तर को पहचानेंगे, तब नवीन पाठ्यपुस्तक सिखाने से की बात करेंगे। तो आंसर हो जाएगा सी, टिक कर देंगे यहाँ पे, आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, करते हैं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, बुद्धि परीक्षण के लिए पहला परीक्षण निम्न में से कौन सा है? ए है प्यूरमन मेरिल स्केल, बी है प्यूरमन स्टैनफोर्ड रिवीजन, सी है बिने साइमन परीक्षण, डी है वर्ट लंदन रिवीजन। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बुद्धि परीक्षण के लिए पहला परीक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसकी बात करते हैं, बिने साइमन परीक्षण बुद्धि परीक्षण के लिए सबसे पहला परीक्षण माना गया है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पियाजे के बौद्धिक विकास के पूर्व संप्रत्यात्मक चरण की अवधि क्या है? ए है जन्म से दो वर्ष तक, बी है दो वर्ष से चार वर्ष तक, सी है चार वर्ष से सात वर्ष तक, डी है सात वर्ष से बारह वर्ष तक। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि पियाजे के बौद्धिक विकास के पूर्व संप्रत्यात्मक चरण की अवधि क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं, दो वर्ष से चार वर्ष तक की अवधि मानी गई है, तो आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन का प्रमुख प्रयोजन क्या है? ए है छात्रों के व्यक्तित्व की पहचान करना, बी है अधिगम प्रक्रिया की प्रभावशीलता को बढ़ावा देना, सी है समाज में हो रहे दंगों को कम करना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि मूल्यांकन का मुख्य प्रयोजन क्या है, तो उसके बात करते हैं, मूल्यांकन का मुख्य प्रयोजन अधिगम प्रक्रिया की प्रभावशीलता को बढ़ावा देना है, तो आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक की किस अवस्था में मानसिक विकास बहुत तीव्रता से होता है? ए है बाल्यावस्था, सी है माफ कीजिए बी है किशोरावस्था, सी है शैशवावस्था, डी है युवावस्था। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि किस अवस्था में मानसिक विकास बहुत तीव्रता से होता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं बालक की, ये बालक का मानसिक विकास जो कि बाल्यावस्था में बहुत तीव्रता से होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक सर्वप्रथम कौन सी क्रिया सीखता है? ए है भाव प्रदर्शन, बी है पढ़ना, सी है चलना, डी है लिखना। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि बालक सबसे पहले कौन सी क्रिया करना सीखता है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे बात करेंगे बाहु प्रदर्शन करना बालक सब सर्वप्रथम क्रिया करना सीखता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रत्यक्ष शिक्षा व्यवहार में किसे सम्मिलित नहीं किया जाएगा? ए है व्याख्यान देना, बी है निर्देश देना, सी है आलोचना करना, डी है वार्षिक नियोजन करना। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रत्यक्ष शिक्षा व्यवहार में किसे सम्मिलित नहीं किया जाएगा, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो उसकी बात करते हैं व्याख्यान, माफ कीजिए वार्षिक नियोजन करना प्रत्यक्ष शिक्षा में शामिल नहीं किया जाएगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, सहायक सामग्री के प्रयोग से विषय ए रोचक बन जाता है, बी ज्ञान स्थायी होता है, सी सरल बन जाता है, डी उपयुक्त सभी बातें। तो क्वेश्चन पूछा गया कि सहायक सामग्री के माध्यम से या प्रयोग से विषय किस प्रकार का हो जाता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं सहायक सामग्री के प्रयोग से विषय सरल बन जाता है, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रक्रियाओं में कैसा वातावरण विद्यार्थियों की निष्पत्तियों को उच्च स्तर पर प्रोत्साहित करता है? बी है एकतंत्रीय वातावरण, बी है अनुशासनात्मक निर्भर वातावरण, सी है समाजवादी वातावरण, डी है लोकतांत्रिक वातावरण। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कक्षा कक्ष प्रक्रियाओं में कैसा वातावरण विद्यार्थियों की निष्पत्तियों को उच्च स्तर पर प्रोत्साहित करता है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो जैसे बात करती है लोकतांत्रिक वातावरण कक्षा कक्ष प्रक्रियाओं में विद्यार्थियों की निष्पत्तियों को उच्च स्तर पर प्रोत्साहित करता है, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस चिंतन में व्यक्ति किसी घटना, तथ्य अथवा वस्तु की सच्चाई स्वीकार करने से पहले उसके गुण दोष की परख कर लेता है? ए सृजनात्मक चिंतन, बी आलोचनात्मक चिंतन, सी स्वालीन चिंतन, अभिसारी चिंतन। तो क्वेश्चन पूछा गया कि किस चिंतन में व्यक्ति किसी घटना, तथ्य अथवा वस्तु की सच्चाई स्वीकार करने से पहले उसके गुण दोष की परख कर लेता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं आलोचनात्मक चिंतन में व्यक्ति किसी घटना, तथ्य अथवा वस्तु की सच्चाई स्वीकार करने से पहले उसके गुण दोष की परख कर लेता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विद्यालय में विद्यार्थियों को कैसे अभिप्रेरित करना उचित है? ए चुने गए अध्ययन द्वारा, बी प्रासंगिक अध्ययन द्वारा, सी गहन अध्ययन द्वारा, डी सस्वर अधिगम द्वारा। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्यार्थियों में, माफ कीजिए, विद्यालय में विद्यार्थियों को कैसे अभिप्रेरित करना उचित है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके बात करेंगे कि विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए सस्वर अधिगम द्वारा करना चाहिए, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। दोस्तों सेशन यार हमारा ये भी समाप्त होता है। वीडियो ऐसा शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।